Hello students, welcome to our channel NEET digital classes. आज से हम एक नई सीरीज़ को शुरू करेंगे। उसमें हम शुरू करने वाले हैं NCERT Exemplar problems को। जो भी आपकी NCERT Exemplar problems दे रखी हैं उनको हम सॉल्व करेंगे, जो आपकी नीट एग्जामिनेशन के लिए साथ साथ जो बच्चे इलेवन ट्वेल्थ में हैं उनके लिए भी बेहद इंपॉर्टेंट हो जाती है। वो कैसे हम आगे बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे दूसरों के साथ शेयर कीजिए। हमने नीट के लिए इस चैनल पर ten thousand plus question series को चलाया है, जो कि मैं मेरा मानना है कि उससे बाहर जाके क्वेश्चन बनाना इम्पॉसिबल सा हो जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे हर नीट एस्पिरेंट के साथ शेयर कीजिए, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन है तो दोनों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। बाकी अब देखते हैं, हमारा एक और चैनल है Maahi biology classes. अगर आपने NCERT को अच्छे से पढ़ना है कि कॉन्सेप्ट को समझना है तो आप Maahi biology classes को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पर जो क्लासेस ली जा रही हैं उनको ले सकते हैं। फ्री क्लासेस हैं सारे, इस चैनल पर आपके सभी फ्री टेस्ट होंगे, सारे क्वेश्चन सब कुछ आपको फ्री में मिलेगा। तो कोई आपको सब्सक्रिप्शन चार्ज नहीं है, सिर्फ आपने सब्सक्राइब करना है चैनल को और वीडियो को लाइक करते रहना है जो भी वीडियो आप देखेंगे। देखिए अब NCERT Exemplar प्रॉब्लम क्या होता है। सबसे पहला क्वेश्चन बच्चों के माइंड में आ रहा होगा कि NCERT Exemplar है क्या। तो NCERT Exemplar होता है बच्चों आपकी नीट के लिए या आपकी जो इलेवन ट्वेल्थ के लिए एक टेक्स्ट बुक होती है एनसीईआरटी, जिसे आप थ्योरी को पढ़ते हैं, नॉर्मल होती है, सबको पता है। साथ साथ उसके चलता है NCERT exemplar. NCERT exemplar के अंदर प्रॉब्लम्स दे रखी हैं, वहाँ पर एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन होते हैं, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं, जिनको आपने सॉल्व करना है। कॉन्सेप्ट आपका उससे क्लियर होता है। और हर साल नीट, यहाँ पर नीट में हर साल छः से सात क्वेश्चन डायरेक्ट उस उठकर NCERT Exemplar से पूछा जाता है। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो NCERT के अंदर उसकी नॉर्मल नहीं दे रखा है, लेकिन वो यहाँ पर क्वेश्चन उसको NCERT से बाहर जाके फ्रेम हुआ है, तो हम सोचते हैं कि ये क्वेश्चन बाहर से है, तो वो कहीं से नहीं होता है, वो NCERT Exemplar से होता है। तो NCERT Exemplar को सॉल्व करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। साथ ही अब कुछ बच्चों के पास NCERT Exemplar ना हो शायद, तो आप N C E R T dot in dot in से जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैं जो ये सीरीज़ शुरू कर रही हूँ उसमें जो वहाँ पर करेक्शन दे रखा है, मतलब उन्होंने अपनी वेबसाइट पर डाल भी रखता रखा है, करेक्शन का भी नोटिफिकेशन दे रखा है कि उनसे कुछ गलतियाँ हुई हैं उनको करेक्ट करके यहाँ पर हम वो सब देख लेंगे, सारे एकदम करेक्ट मिलेगा आपको जो मैं सॉल्व करा रही हूँ। तो आपने टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आप फॉलो करते जाइए। ये है इलेवेंथ क्लास का NCERT Exemplar लिया है, जिसमें हम फर्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, फर्स्ट चैप्टर को देख रहे हैं, जो है The living world. अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। The living world में हम देखेंगे एमसीक्यूज़ को आज, वहाँ पर एमसीक्यूज़ दे रखे हैं टेन, उनको हम अच्छे से समझेंगे कि NCERT Exemplar में क्या क्वेश्चन दे रखे हैं और हम उनको कैसे सॉल्व करेंगे, हमारी ट्रिक क्या होनी चाहिए। चलिए फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो।
देखिए ये है हमारी आपकी NCERT Exemplar, उसका फर्स्ट चैप्टर है The living world. वहाँ पर क्वेश्चन दे रखा है, मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन है। तो वहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दे रखा है। As we go from species to kingdom in a taxonomic hierarchy the number of common character. जैसे जैसे हम जाति से जगत की तरफ बढ़ते हैं तब एक टेक्सोनॉमिक वर्गीकरण सोपान में the number of common character, सामान्य लक्षणों का नंबर will decrease मतलब घटेगा, will increase बढ़ेगा, रिमेन सेम एक जैसा रहेगा, मे बी इंक्रीज और डिक्रीज बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो देखेंगे कैसे होगा। देखिए मैंने आपको बता रखा है, अगर आपको ध्यान हो कि सेवन हायर के टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज होती हैं, वो कौन-कौन सी होती हैं। किंगडम होता है, फाइलम होता है, क्लास होती है, ऑर्डर होता है, फैमिली होती है, जीनस होता है और स्पीसीज होता है। ये है आपका सीक्वेंस। मैंने आपको एक क्वेश्चन में बोला भी था कि मुझे आप सीक्वेंस लिख कर भेजेंगे जब हम Maahi biology classes में क्लासेस पढ़ रहे थे, तब किसी ने ये आंसर नहीं किया था, गलत है। सीधे क्वेश्चन ऐसे भी इनके, इनको व्यवस्थित करने के लिए भी आ जाता है, तो इसको भी ध्यान रखना है। किंगडम होता है, फाइलम होता है, क्लास होती है, ऑर्डर होता है, फैमिली, जीनस और स्पीसीज। यहाँ पर बोला है जैसे जैसे हम स्पीसीज से किंगडम की तरफ जाते हैं तब कॉमन करेक्टर आपने बताना है कि इंक्रीज होंगे या डिक्रीज होंगे। देखिए हमने पढ़ा, पढ़ रखा है, मैं आपको बता दूं कि स्पीसीज जो होता है सबसे छोटा टैक्सोन होता है स्पीसीज। अगर हम इसको एग्जाम्पल ऐसे लें, अगर हम देखें कि हम एक अपनी फैमिली में रहते हैं तो हमने देखा है भाई बहन जो होते हैं बेसिकली उनकी आपस में बहुत कॉमन करेक्टर होते हैं, उनमें शक्ल मिलती है, उनका स्किन कलर मिलता है। बहुत रेयर होता है कि कहीं पर कुछ एक्सेप्शन हो, लेकिन मोस्टली हम अपनी फैमिली में देखें तो हम अपने माता पिता के समान हैं, ठीक है, हम अपने भाई बहनों के समान हैं। एक एग्जाम्पल लेके आपको बता रही हूँ, आप देखते जाइए, ठीक है। स्पीसीज से बात करें हम, स्पीसीज सबसे छोटी होती है। आगे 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 बढ़ेंगे, देखिए आगे। फिर अगर हम देखें अपने एरिया इंडिया के अंदर देखें, हम इंडिया में रहते हैं, हम इंडिया के देखें तो इंडिया के बेसिकली जो सारे लोग होते हैं वो एक जैसा उनका स्किन कलर कहें, ऐसा चाइनीज़ से हम नहीं मिलते इतना, जो चाइनीज़ या यूरोपियन अमेरिकन लोग जो होते हैं हम उनसे इतना नहीं मिलते। तो उसका रीज़न क्या है? देखिए जैसे जैसे हम इस छोटे से बड़े की तरफ बढ़ रहे हैं, घर में थे तो बहुत ज़्यादा कॉमन करेक्टर थे हमारे अंदर, बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज़ थी। इंडिया में गए कॉमन करेक्टर हैं लेकिन बहुत कम हैं। उसके बाद हम अगर चाइनीज़ को इंक्लूड कर लें, चाइना को इंक्लूड इंक्लूड कर लें तो उनसे तो हमारे, हम ह्यूमन हैं, ये तो एक चीज़ है कि हम ह्यूमन बीइंग हैं दोनों ही, लेकिन उनसे हमारे कॉमन करेक्टर बहुत कम मिलते हैं। उसके बाद यूरोपियन से भी हमारे कॉमन कैरेक्टर बहुत कम मिलते हैं। तो जैसे जैसे स्पेक्ट्रम बड़ा होता जाता है वैसे वैसे कॉमन कैरेक्टर घटते जाते हैं, ये आपको समझना है। जैसे जैसे हम जगत की तरफ जाते हैं, अगर हम देखें जगत पांच होते हैं, हमें पता है, उन पांचों में हमने कुछ कॉमन लक्षणों के आधार पर ही, करेक्टर के आधार पर जीवों को रखा है। लेकिन अगर हम जब स्पीसीज की तरफ आ जाते हैं तो मोर स्पेसिफिक हो जाता है, बहुत कॉमन करेक्टर शेयर करते हैं वो, तभी एक स्पीसीज है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, इसका आंसर शायद आपको मिल गया होगा, विल डिक्रीज. जैसे जब हम स्पीसीज टू किंगडम जाएंगे तो मतलब कॉमन करेक्टर, सामान्य लक्षण जो होंगे वो डिक्रीज होंगे, तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है second, which of the following suffix use for units of classification in plants indicates a taxonomic category of family. Family को कौन सा सफिक्स यहाँ पर दर्शाता है? फैमिली सफिक्स क्या होता है? सफिक्स होता है जो नेम के बाद लगाया जाता है उसको सफिक्स कहते हैं, जो पहले लगता है उसको प्रीफिक्स कहते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, ठीक है। हमने केमिस्ट्री पढ़ी होगी, हमें आईयूपीएसी नेम आता है, हमें पता है। सफिक्स हम नॉर्मल देखें जो नाम के पीछे लगता है उसको सफिक्स कहते हैं और जो पहले लगता है उसको प्रीफिक्स कहते हैं। तो यहाँ पर फैमिली के लिए हमने बताना है कि हम फैमिली को कैसे पहचानेंगे। फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है एल्स, सेकंड दे रखा है ऑनी, सी दे रखा है ए सी और ए डी दे रखा है ए। तो फर्स्ट जो आपका दे रखा है एल्स, एल्स यूज होता है ऑर्डर के लिए। जब हम ऑर्डर लिखते हैं तब उसके लास्ट में एल्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। तीनों चारों ध्यान रखने हैं हमने, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगर हम ऑनी देखें तो ये एक रेयर है, इसका कोई स्पेसिफिक क्राइटेरिया नहीं है, ये रेयर वर्ड है, ठीक है। एसी देखेंगे, हमारे इस इसका जो क्वेश्चन का आंसर है वो थर्ड ही है, एसी। फैमिली के लिए हम जो सफिक्स यूज़ करते हैं वो एसी होता है, लेकिन हमें तीनों पता होना चाहिए। एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है, एक दो टाइम एक दो बार इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। एल्स हम ऑर्डर के लिए यूज़ करते हैं, ऑनी एक रेयर टर्म है, एसी फैमिली के लिए यूज़ करते हैं जो कि हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है, जबकि ए जो है उसको हम यूज़ करते हैं क्लास के लिए, ठीक है। ध्यान रखना है, इसको हम यूज़ करते हैं क्लास के लिए फोर्थ को। लेकिन हमारे इस चैप्टर का, इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या है हमारा थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The term systematic refers to, systematic terms बताना है। सिस्टमेटिक्स देखिए तीन टर्म मैंने आपको याद करने को बोला था, उन्हें ऐसे ही एज it is दिमाग में बसा लेना है। टर्म सिस्टमेटिक्स फर्स्ट है, हम बात करें क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन ऑर्गेनिज्म को ग्रुप और सब ग्रुप में डिवाइड करना, समूह और समूहों में डिवाइड करना, ये हो गया क्लासिफिकेशन, ठीक है, नॉर्मल। बट फिर दूसरा टर्म आता है टेक्सोनॉमी। टेक्सोनॉमी में हम कुछ नियमों का यूज़ करते हैं, कुछ रूल्स का यूज़ करते हैं, साथ में उनका नोमेनक्लेचर भी करते हैं, वो टेक्सोनॉमी हुआ, ठीक है। थर्ड आता है सिस्टमेटिक्स, हम उसकी फाइलोजेनी हिस्ट्री भी लेते हैं, मतलब उनका इवोल्यूशनरी हिस्ट्री, उनका जो जैविक इतिहास है, जीव कहाँ से आया है, कैसे आया है, उसको भी इंक्लूड करते हैं, वो होता है सिस्टमेटिक्स। ये तीन टर्म आपको पढ़ा रखे हैं, इंपॉर्टेंट टर्म है, बार बार यूज़ होते हैं, तो इसके लिए ध्यान रखना है, ठीक है। तीनों टर्म को अपने माइंड में सेट कर लीजिए कहीं। तो यहाँ पर The term systematic refers to identification and study of organ system of plants and animal, गलत हो जाएगा। ऑर्गन सिस्टम का हम ये ऐसे ऑर्गन सिस्टम ये तो नहीं पढ़ा हमने। Identification and preservation of plants and animal, diversity of kind of organism and their relationship. Third option हमारा करेक्ट हो जाएगा। हम डाइवर्सिटी को भी देखते हैं, उसी के बेस पर ही तो हम सिस्टमेटिक को देखेंगे, उसका जैविकी इतिहास देख रहे हैं तो वहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, डाइवर्सिटी कितना बड़ा स्पेक्ट्रम देख रहे हैं, ठीक है। थर्ड ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा जीनस रिप्रेजेंट। फिर से मैं आपके लिए उसको राइट करूँगी। हमारे पास होता है किंगडम होता है, फाइलम होता है, क्लास होती है, ऑर्डर होता है, फैमिली होती है, जीनस होती है और स्पीसीज होती है। ये हमारा क्रम है। अगर हम देखें तो यहाँ पर स्पीसीज क्या है, स्पीसीज सबसे बेसिक यूनिट होती है जिसका रियल एग्जिस्टेंस होता है, जो वास्तव में दिखाई पड़ती है। स्पीसीज जाति। यहाँ पर जीनस वंश के बारे में पूछा गया है तो हम देखेंगे कि जीनस को अगर हम देखें तो जीनस क्या होता है, जो जीनस के अंदर एक से दो से तीन से चार से मतलब कॉमन स्पीसीज के ग्रुप को हम कहते हैं, जिनमें करेक्टर सेम हो उनको हम कहते हैं जीनस। जीनस, फिर उसके बाद आता है फैमिली, फैमिली के अंदर कई सारे जीनस हो सकते हैं। फिर उसके बाद आता है ऑर्डर, ऑर्डर के अंदर कई सारी फैमिली हो सकती हैं। फिर क्लास, क्लास के अंदर कई सारे ऑर्डर हो सकते हैं। ऐसे ऐसे हम आगे बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर सीधे से क्वेश्चन पूछा गया है तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर देखिए, a group of closely related species of plants और एनिमल। ठीक है, समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन आपको, फोर्थ क्वेश्चन। इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हमारा सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, the taxonomic unit phylum in the classification of animal in equivalent to which hierarchical level in classification of plants. Phylum के बारे में बताना है कि फाइलम के, फाइलम की जगह हम प्लांट्स में क्या वर्ड यूज़ करते हैं। आपको पढ़ा रखा है, जब आपको The living world पढ़ाया था तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं डिवीज़न। हम फाइलम और डिवीज़न के हम आते हैं ना, किंगडम होता है, फाइलम होता है, तो फाइलम हम एनिमल्स में यूज़ करते हैं, जबकि डिवीज़न जो होता है हम प्लांट्स के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, अब देखिए six question, botanical garden and zoological parks हैप्स collection of endemic living species only, collection of exonomic exotic living species only, collection of endemic and exotic species living species, collection of only local plants and animals. अब देखिए यहाँ पर दो वर्ड देखते हैं, उनको समझते हैं, एंडेमिक और एग्जोटिक। एंडेमिक स्पीसीज वो होती हैं जो कि एक एरिया में पाई जाती हैं, किसी एक पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती हैं और वो दूसरी कहीं जगह नहीं मिलती, हम इनको कहीं स्थानीय पाई जाती हैं, बाकी कहीं और देखने को नहीं मिलती।
एंडोमिक, एंडेमिक स्पीसीज होती है। एक्सॉटिक स्पीसीज वो होती हैं जो किसी और एरिया में पाई जाती है, मतलब बाहर से लाई गई हैं और दूसरे एरिया में उनको इंट्रोड्यूस कराया गया है। तो अगर हम देखें जो जूलॉजिकल पार्क्स होते हैं और बॉटनिकल गार्डन होते हैं, हम जूलॉजिकल पार्क्स की बात करें तो वहाँ पर हम देखते हैं कि अलग-अलग वैरायटी के एनिमल्स होते हैं। बॉटनिकल गार्डन को देखें तो अलग-अलग वैरायटी के प्लांट्स होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो वही प्लांट्स होते हैं जो उस एरिया में पाए जाते हैं, ऐसे भी प्लांट्स या एनिमल्स होते हैं जिनको बाहर से लाकर वहाँ पर इंट्रोड्यूस कराया गया है लोगों की स्टडी के लिए, उनकी जानने की इच्छा को पूरा करने के लिए। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा C, collection of endemic and exotic living species. Third option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Taxonomic key is one of the taxonomic tools in the identification and classification of plants and animal. It is used the use the preparation of. Tax फिर से देखिए, the taxonomic key is the one of the taxonomic tools in the identification and classification of plants and animal. It is used the preparation of. देखिए टैक्सोनॉमिक की का बताना है जो कि, कि यहाँ पर हमें बताना है कि मोनोग्राफ फ्लोरा। अब देखिए मोनोग्राफ आपको मैंने बता रखा है, मोनोग्राफ क्या होता है। मोनोग्राफ होता है कि अगर हम एक टैक्सोन अगर हम देखें तो हम यहाँ इसमें एक स्पीसीज़ के बारे में बात करते हैं, मतलब एक स्पीसीज़ में इसका हैबिटेट क्या है, इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम कैसा है, ये कैसे किस सीज़न, मतलब सब कुछ हम एक ही प्लांट्स के बारे में बात करते हैं। इसकी लीव्स कहती हैं, इसका स्टीम स्टेम कैसा है, सब कुछ एक ही स्पीसीज़ के बारे में हम उसको हम मोनोग्राफ बोलते हैं, ठीक है। जबकि हम फ्लोरा के बारे में आते हैं तो फ्लोरा के अंदर जो होता है, फ्लोरा के अंदर एक एरिया में, किसी भी एरिया में हम देखें फ्लोरा ऑफ दिल्ली लगा लो, कुछ भी, उसके अंदर एक एरिया के एक जो एक एरिया है उसके अंदर किस किस टाइप की स्पीसीज पाई जाती है वो सारी इंफॉर्मेशन होती है। तो यहाँ पर जो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा सी होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। All living organisms are linked one another because they have common genetic material of same type. They have common genetic material of same type. Common genetic material तो होता है, हमें सबको पता है कि हम सबके अंदर क्या है, डीएनए होता है सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में, लेकिन क्या वो सेम टाइप का होता है? सेम टाइप का नहीं होता। उसमें पाए पाए जाने वाली हम देखेंगे साइटोसिन, थायमिन, इन सब का जो होता है सीक्वेंस अलग होता है चारों का, तो सेम टाइप तो नहीं हो सकता। अब दूसरे देखिए, they share common genetic material but to varying degrees. ये ऑप्शन हमारे लिए करेक्ट है क्योंकि हम देखेंगे कॉमन जेनेटिक मटेरियल तो होता है, डीएनए है सब में, लेकिन उनमें वेरिएशन देखी जाती है। जो इनका सीक्वेंस होता है पिरिमिडिन पायरिमिडिन का, उसी से वेरिएशन आती है। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। फोर देखिए, all having common cellular organisation, जो कि गलत है, सभी में कॉमन सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता है, कुछ सेल प्रोकैरियोटिक होती हैं, यूकैरियोटिक होती हैं, तो अलग अलग टाइप का ऑर्गेनाइजेशन होता है, तो सी भी नहीं होगा, डी तो होगा ही नहीं, ऑल ऑफ the above. तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हमारा बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is a defining characteristics of living organism? Characteristic बताना है लिविंग ऑर्गेनिज्म का। अ, वैसे जिन बच्चों को मैंने पढ़ा रखा है, जो यहाँ पर मेरे दूसरे चैनल से आए हैं Maahi biology classes, वो इसका आंसर खुद से करेंगे मेरे आंसर करने से पहले, पर फिर भी देखिए मैं इसका एक्सप्लेनेशन कर देती हूँ। ग्रोथ, ग्रोथ को अगर हम देखें तो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी, सबसे पहले बच्चे इसमें गलती करते हैं, वो पढ़ते ही नहीं हैं डिफाइनिंग शब्द को, डिफाइनिंग वर्ड जो लिखा है उसको पढ़ते ही नहीं और सीधे टिक कर देते हैं, जो कि फिर गलत हो जाता है और बच्चे कंफ्यूज भी होते हैं ये कैसा क्वेश्चन है, हमें नहीं आ रहा। कई बार क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि अगर हम करेक्टरिस्टिक देखें तो बहुत दो तीन मिल जाते हैं हमें, लेकिन हम, हमें यहाँ पर डिफाइनिंग करेक्टरिस्टिक बताना है। तो डिफाइनिंग में अगर हम देखेंगे तो डिफाइनिंग करेक्टर हम उसको बोलते हैं जिसका कोई एक्सेप्शन ना हो और नॉन लिविंग वैसा कुछ भी शो ना करते हों। अगर हम फर्स्ट ऑप्शन ग्रोथ को देखें तो ग्रोथ क्या होता है, बेशक जो है यहाँ पर, अ, लिविंग्स का करेक्टरिस्टिक है, लेकिन नॉन लिविंग में देखिए हिमालय पर्वत को देख लिए, वो डे बाय डे बढ़ता जा रहा है अपना, तो वो भी एक टाइप का ग्रोथ है। अगर हम देखें एक लकड़ी के टुकड़े को पानी में डाल दें तो वो भी ग्रोथ शो करेगा, तो बट इसका यही एक्सेप्शन है, ठीक है, ग्रोथ का। और जबकि लिविंग ऑर्गेनिज्म, एक चीज़ मैंने आपको जब पढ़ाया था तब बताया था कि जो अगर हम देखें आंतरिक वृद्धि, इंट्रिंसिक ग्रोथ, इंट्रिंसिक ग्रोथ जो होती है वो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है लिविंग की, क्योंकि कोई भी जो नॉन लिविंग होता है वो इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी शो नहीं करते, वो एक्सेंट्रिक प्रॉपर्टी शो करते हैं, मतलब वो बाहरी ग्रोथ को शो करते हैं, ठीक है। तो ग्रोथ का एक्सेप्शन है, यहाँ पर नॉर्मल ग्रोथ दे रखा है, तो ये तो हमारे डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हो नहीं सकता। एबिलिटी टू मेक साउंड गलत है, एबिलिटी टू मेक साउंड ऐसा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, डिफाइनिंग प्रॉपर्टी बतानी है, क्योंकि कुछ लिविंग ऐसे भी होते हैं जो साउंड को सेंस नहीं कर सकते, ठीक है। रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन बेशक कोई भी नॉन लिविंग जो होता है वो ऐसा शो नहीं करता कि वो अपने जैसी रिप्रोडक्शन क्या है, अपने जैसी प्रोजेनी को उत्पन्न करना, बट कोई भी नॉन लिविंग ऐसा शो नहीं कर सकता। बट इसका एक्सेप्शन है क्योंकि ये सभी और सभी लिविंग ऐसा जो शो नहीं करते रिप्रोडक्शन, कुछ कपल्स होते हैं वो रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, मतलब वो संतति उत्पन्न नहीं कर सकते अपनी, ठीक है। कुछ अपना हम देखें वर्कर्स भी होती हैं, ऐसा देखा गया है लिविंग्स में, तो जो लिविंग्स का इसका भी एक्सेप्शन है, तो ये तो हो नहीं सकती। बट डी देखिए, रिस्पॉन्स टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई, इसका मतलब क्या हुआ, सभी ऑल लिविंग बींग्स जो होते हैं, सभी लिविंग बींग्स अपने एनवायरनमेंट से इंटरेक्ट करते हैं, उसमें होने वाले चेंजेस से उसको रिस्पॉन्स करते हैं, ठीक है। कॉन्शियसनेस और एक होता है मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म भी डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन भी पढ़ा रखा है, जिसने नहीं पढ़ा हो Maahi biology classes को सर्च करिए, वहाँ पर जाकर चैप्टर को कंप्लीट अच्छे से पढ़िए अपने कॉन्सेप्ट को बिल्डअप करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए ये वाला क्वेश्चन मतलब आप खुद से कर लोगे, बट मैं फिर भी बता देती हूँ। Match the following and choose the correct option. इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ, पहले भी बता रखी है मैंने कि आपने ऐसा नहीं है आपको पांचों आने चाहिए या जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं वो सभी आपको आने चाहिए। आपको एक दो भी आते हैं ना तब आपका काम चल जाता है, क्योंकि ऑप्शन ऐसे ही सेट हुआ होता है कि आपको एक दो भी आता है तब भी आपको पता चल जाता है कि क्या है। ठीक है, अब देखिए फैमिली, फैमिली हमने अभी देखा कि फैमिली के लिए हम एक सफिक्स यूज़ करते हैं, वो होता है एसी। तो यहाँ पर देखिए एसी कहीं पर है तो वो किस पर है, सोलेनेसी। तो सोलेनेसी एक फैमिली हो गया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं किंगडम। किंगडम हमें पता है फाइव होते हैं, मोनेरा होता है, प्रोटिस्टा होता है, फंजाई, प्लांटी, एनिमेलिया। तो हमें इन पांचों में से कोई भी दिख रहा है, दिखाई दे रहा है। प्लांटी तो किंगडम के लिए प्लांटी हो गया। ऑर्डर, ऑर्डर के लिए अभी हमने देखा वहाँ पर हम क्या यूज़ करते हैं, एल्स यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर कहीं एल्स है, यस एल्स दिखाई दे रहा है। स्पीसीज, स्पीसीज के लिए अगर हम देखें, सबसे पहले हम देख लेते हैं स्पीसीज़ को। ठीक है, तो हमें पता है आलू का नाम सोलेनम ट्यूब्रोसम, तो सोलेनम देखिए, सोलेनम क्या होगा उसका जीनस होगा, जबकि ट्यूब्रोसम उसकी स्पीसीज़ को रिप्रेजेंट करेगी। मतलब आपका ऑप्शन ऐसे सेट हुआ होगा कि आप एक दो भी आपने करेक्ट चूज़ कर लिए तो आप आराम से उसको हिट कर सकते हैं अपने करेक्ट आंसर को। ठीक है, तो इसके लिए ये हुआ और जीनस सोलेनम हुआ, ये हमारा करेक्ट हो गया। ये आपके NCERT Exemplar के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट हर साल पाँच से छः क्वेश्चन उठकर नीट में आते हैं। कुछ ऐसे हो जाते हैं जो शायद एनसीईआरटी में ना दिए गए हों तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कहाँ से आया है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए। हम मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए।